देखे जो NCRB का डेटा आया है जो सबसे जो नेशनल क्राइम डेकॉर्ड ब्यूरो ही सबसे अफिशल डेटा मानते हैं वैसे तो हम लोग तमाम डेटा को अपने आप भी हम लोग के संसा की तरफ से औरतों की हेल्प होती है जिनके देट केसिज आते हैं वाइलेंस की आते हैं लेकिन तीन गुना हिंसा बढ़ी है और इस साड़े-तीन साल के अंदर पिछले खास्तोर से सरकार के जमाने में यह हिंसा बल्कुल नहीं रुक है और बलकि जैसा मैंने आप से कहा, पिछले चार साल के अंदर, मतलब 2012 से ले करके और 2017 के बीच में तीन गुना रेप केसिस बढ़े हैं, जिसमें ये साड़े तीन साल इस सरकार का भी है, और हमें लगता है कि सिर्फ लिप सर्विस है, कि हम महिलाओं को सुरक्षा देंगे, हम म लोगोंने जितने भी तरह के और सुविधाम औरतों की सुरक्षा के लिए, यहां तक इतने एरिया दिली में, राजधानी में हैं, जहांकि लाइट नहीं है, रोशनी नहीं है, जिसकी वज़े से बंधेरे में जिब लड़कियां जाती हैं, तो उनके साथ छेड़धानी हो तुमाम ऐसे किस से इस समय माखयात आ रहे हैं जिनमें की folks को करने वाली लड़क के साथ इस सअरय के आचार हो नहीं है, तो ऐसे में हम बिल्कुल एही कहना चाहेंगे, क कहना अभी ऑगी, आज भी, सरकार की मंशा और उसका काम ये बिल्कुल नहीं दिखाता है कि अर।ों ने देखें यहां पर यह बहुत अच्छी बात है कि जो पूरा डेटा हम लोगों ने अभी यहां का देखा है कश्मीर में महिलाओं की सुरक्षा जादा अपने आपको जादा सुरक्षित महसूस करती है आज आप शीनगर की सड़क में रात को भी कहीं चले जाएं तो कोई अ सुरक्षा का अभाव मन में नहीं आका और यह बहुत बढ़ी में वगोट ऑन इस तरह कि स्ट जाएं यह बाकी और सच्छी सुय बाकी भारत के हिस्से में क्यों नहीं हो सकती है यह अपने आपने बहुत बड़ा कुछनी physically दो लगता है कि आखने है उन में के जो आखने है झाल झाल